ये तो आप सभी को पता होगा कि गर्मियों में अगर Loo se bachna है तो आम पना पीना चाहिए, लेकिन रोज़ रोज़ अमिया उबालना, पुदीना पीसना, फिर उसको स्मैश करना, बहुत सारा झंझट हो जाता है। तो अब इस झंझट को दूर करने के लिए मैं लाई हूँ अपनी आज की रेसिपी। तो स्वागत है आपका मेरे channel at the rate of Devanshitiwarin में। आज हम बनाएंगे instant aam panna recipe, जिसे एक बार बनाएंगे और पूरा वीक एंजॉय करेंगे। इसके लिए हमें कच्चे आम और चीनी को बराबर मात्रा में ले लेना है। कच्चे आम को धुलकर छील के उसे स्लाइसेस में काट लेना है। अब हम इन स्लाइसेस को कुकर में डालकर आधा ग्लास पानी के साथ बॉईल कर लेंगे। हम इसमें लगभग एक से दो सीटी लगाएंगे। कच्चे आम हमारे पक चुके हैं। इसको पकने के बाद अब हम इसे अच्छे से चला लेंगे और इसकी बिल्कुल स्मूथ सी प्यूरी हमें तैयार कर लेनी है। अगर आम के टुकड़े कहीं रह जाएं तो आप इसको ठंडा करके मिक्सी में भी चला सकते हैं। कच्चे आम की स्मूथ प्यूरी बनाने के बाद हम इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी और कच्चे आम हमें बराबर मात्रा में ही लेने हैं और चीनी मिलाने के बाद हम इसे बहुत अच्छे से बॉईल कर लेंगे। जब इसमें चिपचिपाहट आ जाए तो हम इसमें कुछ मसाले मिला देंगे। एक चम्मच मैंने काला नमक लिया है, एक चम्मच भुना हुआ ज़ीरा और आधा चम्मच हम इसमें मिलाएंगे काली मिर्च का पाउडर, एक चुटकी हींग और एक चम्मच सफ़ेद नमक। नमक की मात्रा आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। इन सभी मसालों को डालने के बाद हम एक से दो मिनट तक इसे और बॉईल करेंगे। एक इंच अदरक का टुकड़ा और पुदीने की पत्तियों को मैंने पीस कर रख लिया था। अब उसे भी हम इसी में मिला देंगे और लगभग एक से दो मिनट और इसको बॉईल आने देंगे। बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करेंगे इसको पुदीना डालने के बाद, क्योंकि हो सकता है पुदीना डालने के बाद अगर ज़्यादा बॉईल करें तो इसमें कड़वाहट आ जाए। तो लीजिए, तैयार है हमारा इंस्टेंट आम पना मिक्स। और अब इसे ठंडा करके एक बॉटल में हम भर कर रख लेंगे। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करिएगा। अब मैंने दो ग्लासेस लिए हैं और ग्लासेस में आइस क्यूब्स डाल लिया है। दो दो चम्मच मैंने आम पना रेडी मिक्स ले लिया है और ठंडा पानी डालिए, पुदीने की पत्तियों से इसको गार्निश करिए और इस ड्रिंक को एंजॉय करिए। आप इसे इंस्टेंट बना सकते हैं। हमें ये सोचना नहीं है कि हमें आम उबालना है या पुदीना पीसना है। और जब बच्चे स्कूल से आएँ तो उनको ये ठंडा ठंडा ड्रिंक दीजिए। ये ड्रिंक बहुत ही रिफ़्रेशिंग है और बिल्कुल तरावट देने वाली है। इस तपती गर्मी में इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करिए और एंजॉय करिए इस ड्रिंक को। जल्दी ही मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।